चलिए आज हम लोग देखेंगे क्लास नाइन्थ का हिंदी ए का सेट टू का देखेंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में ने इस टाइप का ही पैटर्न पर आएगा। देखिए खंड क में है अपठित बोध, तो अपठित में आपको पढ़ना है, है ना। पहला इसमें अपठित में किसी भी काम को जब हम हर हम समय पर पूरा करते हैं तब उसका महत्व अधिक बढ़ जाता है। तो गद्यांश को आप पढ़ लीजिएगा। तो पहला प्रश्न चलिए देखते हैं, काम का महत्व बढ़ जाता है जब, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, जब हम समय पर काम को पूरा कर देते हैं ना, तो ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, खेत का रखवाला उपहास का पात्र को कब बनता है? तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, चिड़ियों का इंतजार करने पर। तीसरा प्रश्न है, परिश्रम का गौरव किसमें है? तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, जब उसका लाभ किसी को मिल सके। चौथा प्रश्न है, बादल का बरसना कब बेकार है? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, फसल को लाभ ना पहुंचे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, किसान का पर्यायवाची शब्द है? इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, कृषक। उस पर निर्देश दिया पदांश को आपको पढ़ना है छः से दस तक के प्रश्नों के लिए। सच है, विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, है ना। तो आप गद्यांश को पढ़ लीजिएगा, पद्यांश को पढ़ लीजिएगा। अब छठा प्रश्न है, विपत्ति आने पर कौन डरते हैं? तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, कायर। सातवां प्रश्न है, विपत्ति आने पर कौन विचलित नहीं होते हैं? इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, सुरमा। आठवां प्रश्न है, पत्थर पानी कब बन जाता है? तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, जब मानव जोर लगाता है। नौ नंबर का क्वेश्चन है, शुल्क का पर्यायवाची शब्द पर्यायवाची लिखें। इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, कांटा। शुल्क का मतलब क्या होता है? कांटा होता है। ग्यारह दसवां नंबर का प्रश्न है, मानव शब्द का विलोम है? तो मानव का विलोम हो जाएगा दानव हो जाएगा, ऑप्शन सी। उसके बाद खंड ख में है व्याकरण शब्द, इसमें सुगंध शब्द किस उपसर्ग पर प्रयोग हुआ है? तो ऑप्शन सी में हुआ है। बारह नंबर का क्वेश्चन है, जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जोड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं उसे कहते हैं। तो इसको अंत में जोड़ के उसको क्या कहा जाता है? ऑप्शन इसका बी हो जाएगा, प्रत्यय।
तेरह में पानी शब्द का पर्यायवाची है तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा जल। चौदह में है निम्न में से सही श्रुति सम भिन्नार्थक युग्म को कौन सा है? इसका ऑप्शन ए हो जाएगा अन्न मतलब क्या होता है दूसरा, और अन्न मतलब अनाज भी होता है। पंद्रह में घी के दिए जलाना मुहावरे का सही विकल्प है, तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा खुशी मनाना। सोलह में राम प्रतिदिन विद्यालय जाता है, रचना के आधार पर वाक्य भेद बताइए। इसका ऑप्शन हो जाएगा सरल वाक्य, सरल हो जाएगा ऑप्शन ए। सत्रह में मोहन गाता है और राधा नाचती है, ए है रचना के आधार पर वाक्य भेद है, तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा संयुक्त वाक्य। अठारह में शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वे खाली स्थान कहलाते हैं, तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा विशेषण। उन्नीस में है लड़का अच्छा है और लड़की खाली स्थान है, लिंग बदल देने पर विशेषण क्या होगा? तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा अच्छी। बीस में लड़का लंबा है, इस वाक्य का वचन बदल देने पर वाक्य होगा ना, तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा लड़के लंबे हैं। खंड ख में है पाठ्य पुस्तक से आपका है ना, संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, भ्रम की टाटी सबई उड़ानी, माया रहे न बांधी। तो आपको पद्यांश को पढ़ लेना है पूरा। उसके बाद इक्कीस नंबर का क्वेश्चन है, प्रस्तुत पद के रचनाकार कौन है? तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा कबीरदास। उसके बाद बाईस नंबर का क्वेश्चन है, ज्ञान की आंधी का भक्तों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी होना चाहिए। मनुष्य का भ्रम दूर हो जाता है, बी में माया से छुटकारा मिल जाता है, सी में मनुष्य की अज्ञानता दूर हो जाती है। तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा उपयुक्त सभी। तेईस में भ्रम का अर्थ है, तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा माया। चौबीस में है हिति चित की दवई थुन्नी निगरा निरानी मोह बंडीला बलिंडा टूटा तूता से कवि क्या कहना चाहता है? इसका ऑप्शन बी हो जाएगा स्वार्थ और मोह दोनों समाप्त हो जाए, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पच्चीस में है तम का पर्यायवाची है, इसका ऑप्शन बी हो जाएगा अंधेरा। फिर छब्बीस में कबीर की मृत्यु कब और कहाँ मानी जाती है? इसका ऑप्शन ए नंबर हो जाएगा पंद्रह सौ अठारह ईस्वी महगर में। सत्ताईस में कबीर किसमें विश्वास करते थे? इसका ऑप्शन ए हो जाएगा राम और रहीम की एकता में।
अट्ठाईस में मुक्ता फल का क्या अर्थ है? तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा मोती। उनतीस में कबीर ने हस्ती किसे कहा है? तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा संसार को। तीस में साधु किस की निंदा करते हैं? इसका ऑप्शन बी हो जाएगा दुर्जनों की। इकतीस नंबर का क्वेश्चन का भी इस पद्यांश को आप पढ़, गद्यांश को पढ़ लेना है इकतीस नंबर से पहले वाला। झूरी काछी के दोनों बैलों के नाम थे हीरा और मोती, है ना। तो आप गद्यांश पढ़ लीजिएगा। इकतीस में है प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से है? तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा दो बैलों की कथा। बत्तीस में दोनों बैलों के नाम थे, तो इसका हीरा और मोती हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तैंतीस में बैल किस जाति के थे? तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा पछाही। चौंतीस में दोनों बैल एक दूसरे से विचार विनिमय कैसे करते थे? तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा मुख भाषा। पैंतीस में है साथ रहते रहते दोनों बैलों में क्या हो गया? तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा भाईचारा। छत्तीस नंबर का है लुआसा की ओर पाठ के लेखक कौन है? तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन। सैंतीस में लेखक के साथ दूसरा व्यक्ति कौन था? लुआसा की ओर पाठ के आधार पर बताइए। इसका ऑप्शन बी हो जाएगा सुमति। अड़तीस में मैं अब पुस्तकों के भीतर था, नीचे दिए गए विकल्पों में कौन सा सही है? इसका ऑप्शन डी हो जाएगा लेखक पुस्तकें पढ़ने में रम हो रम गया, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका। उनचालीस से सावले सपनों की याद पाठ में लेखक ने किस प्रसिद्ध पक्षी वैज्ञानिक का चित्र प्रस्तुत किया है? इसका ऑप्शन बी हो जाएगा सालिम अली। चालीस में अंतिम प्रश्न है जो सालिम अली की पत्नी का नाम क्या था? इसका ऑप्शन बी हो जाएगा तहमीना। तो आई होप आप सभी को ये वीडियो समझ में आएगा दोस्तों। Thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।